दोस्तों, आज शुरू होगी 212 की प्री जजिंग शाम सात बजे और अभी मैं ये आपको PREDICTION वीडियो सामने सामने दिखा रहा हूँ। इतना ज़्यादा लेट हो गई है ये, लेकिन आप लोग सोचोगे यार इतना लेट बनाने का फ़ायदा ही क्या। मैं सच बता रहा हूँ, मेरी तरफ से ये वीडियो कैंसिल थी, मैं इसको बनाने ही नहीं वाला था और इसका मैं बहुत बड़ा रीज़न दे देता हूँ। किसी भी एथलीट का अपडेट नहीं है जो टॉप पे प्लेस हुआ था पिछले साल। Shaun Clarida, Angel Calderon, Kamal Elgargni compete नहीं कर रहे, अहमद अशकनानी उनका अपडेट है बस। उसके अलावा उलय क्रिवी, ये सारे के सारे टॉप फाइव एथलीट्स हैं जिनमें से कि प्रॉपरली किसी का भी अपडेट नहीं है और सिर्फ कमाल अलगार्नी का ही अपडेट है, बाकी चार एथलीट्स का अपडेट नहीं है। तो मुझे ये नहीं समझ आ रहा था कि मतलब क्या बनता है इन एथलीट्स को प्रेडिक्ट करने का जब हमने इनकी फिजिक बिल्कुल देखी नहीं। कम से कम PREDICTION के लिए एक थोड़ी फिजिक तो देखनी पड़ती है, पूरे साल का एक चार्ट तो हमारे पास में होता है, एक ट्रैक तो होता है। बिना कुछ देखे पिछले साल से इस साल एक अंदाज़ा लगा देना PREDICTION में, वैसे भी हम वही चीज़ करते हैं, लेकिन बिल्कुल बिना किसी ट्रैक रिकॉर्ड के अंदाज़ा लगाना मुझे सही नहीं लग रहा था। मैंने कहा कम से कम कुछ तो अपडेट होना चाहिए। आज क्यों फिर इसको मैं बना रहा हूँ, आज इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि शॉन क्लैरिडा का अपडेट आया है जो उन्होंने फिजिक अपडेट अगेन नहीं दिया, ये हमें पता लगा डायरेक्टली प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसमें उन्होंने क्या अपनी बॉडी में चेंज करा वो बताया, कियॉन पियर्सन ने क्या चेंज करा है वो उन्होंने बताया, और एक दो एथलीट्स ने बताया है प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए। तो इसीलिए मैं इसको बना रहा हूँ और बहुत ही शॉर्ट एंड सिंपल रखूँगा। सात एथलीट्स, टॉप सेवन एथलीट्स को मैं यहाँ पर प्रिडिक्ट करने वाला हूँ और डायरेक्टली यहाँ से मैं PREDICTION स्टार्ट करूँगा। अपडेट इसके अंदर ही अंदर रहेंगे। देखो, मैं पहले पिछले साल का सेक्शन थोड़ा सा आपको बता ही देता हूँ कौन किस प्लेसिंग पे आया था। देखो, शॉन क्लैरिडा ने पिछले साल अपना सेकंड टाइम 212 टाइटल जीत लिया था। उसके बाद सेकंड नंबर पर आ गए थे एंजल कैल्ड्रॉन सरप्राइजिंगली, थर्ड पर चले गए थे कमाल अलगार्नी और फोर्थ प्लेसिंग अहमद अशकनानी की लगी थी। फिफ्थ प्लेसिंग पे एक नए एथलीट आए थे ओला क्रिवी करके। उसके बाद छठे नंबर पर गए थे कियॉन पियर्सन, जो काफ़ी शार्प आए थे और अपनी लाइफ की one of the best physique इन्होंने दिखाई थी 212 OLYMPIA में। इसके बाद सेवन्थ पर गए थे कैरित बाजो, जो बहुत अगेन शार्प और हार्ड आए थे, लेकिन वहीं फुलनेस में और स्ट्रक्चर में लैक करते हैं कियॉन के आगे, इसलिए सेवन्थ पे पहुंचा दिया गया। एट्थ पर आए थे Felipe Moraes, one of the most dry athlete और one of the most peeled athlete. इनसे ज़्यादा ड्राई और पील्ड तो कोई था ही नहीं। 212 छोड़ो, पूरे OLYMPIA में सबसे ज़्यादा ड्राई और पील्ड एथलीट थे। इनके साथ प्रॉब्लम थी, इनकी बॉडी उतनी फुल नहीं है, वो बॉडी बिल्डिंग वाला एक साइज़ नहीं था, इसलिए एट्थ नंबर पे चले गए। ये पिछले साल के रिजल्ट हैं। अब हम आ जाते हैं इस साल PREDICTION सेक्शन पे डायरेक्टली कौन कहाँ पर रह सकता है। मैं स्टार्ट करूँगा इस PREDICTION को उल्टा सेवन्थ नंबर से। तो सेवन्थ नंबर पर दोस्तों मेरे को लगता है इस साल आएँगे फेलिप मोराज। पिछले साल एट्थ पे थे, इस साल सेवन्थ आएँगे, बिकॉज सिर्फ इसलिए क्योंकि कमाल अलगार्नी हट चुके हैं। उन्होंने हालांकि मास्टर्स OLYMPIA जीता, लेकिन वो नहीं आ सकते बिकॉज उनके ब्रदर के साथ में प्रॉब्लम चल रही है। तो सेवन्थ पे फेलिप को अभी भी डालने का क्या रीज़न है? दो रीज़न है। एक तो फेलिप का भी जो हाल ही में ये फिजिक अपडेट है, इसके अंदर आप देख सकते हो उनकी फिजिक जो पिछले साल की तरह ही ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट लग रही है। देखो ये फिजिक अभी एक फ्लैट फिजिक भी है, इसीलिए उतना ज़्यादा एक सेपरेशन आपको आपको इनके लेग्स में नहीं दिखेगा। हाँ ज़रूर से आपको इनका जो लेफ़्ट लेग है वो छोटा दिख रहा होगा, बट मैं बता दूं उनके लेग्स दोनों के दोनों बराबर हैं। एटलीस्ट हमने Olympia में पिछले साल यही देखा। प्रॉब्लम यह है कि इनकी फिजिक में कोई मेजर इंप्रूवमेंट नहीं दिख रहा मास के अंदर में, और ये लेग्स है ना, ये इनको पीछे रखेंगे। बॉडी बिल्डर्स इनसे ऊपर अहमद अशकनानी जैसे जिनके अंदर इतने अच्छे कट्स नहीं है, इस किस्म का सेपरेशन नहीं है, फिर भी इनसे ऊपर चले जाते हैं क्योंकि उनके पास में एक साइज़ है। टू ट्वेल्व एथलीट का एक साइज़ होना ज़रूरी है। इनका साइज़ काफ़ी हद तक क्लासिक वाला अभी भी है। तो एक मेजर इंप्रूवमेंट ना होने के कारण इनको मैं रख रहा हूँ सेवन्थ नंबर पे। पर उम्मीद ये करूँगा सबसे ज़्यादा ड्राई फिजिक इस साल भी हमें इन्हीं की देखने को मिले, और साथ ही साथ सेपरेशन, वो ग्लूट्स के अंदर फाइबर और बहुत तगड़ी पोजिंग ये हमें करते हुए दिखाई दे। मेनली पूरे Olympia का सबसे ज़्यादा शार्प एथलीट मैं इनको इस बार भी देखना चाहूँगा। देखते हैं इनके अंदर साइज इंप्रूवमेंट्स कुछ आते हैं या नहीं। इसके बाद हम आते हैं सिक्स्थ नंबर के एथलीट पे, और यहाँ पर मैं नाम रखता हूँ दोस्तों ओलेह क्रिवी का। अब इन्होंने अपना कोई भी अपडेट इस साल नहीं दिखाया। देखो टू ट्वेल्व वाले एथलीट्स का ना एक बेसिक फंडा होता है कि हम अपडेट नहीं देने वाले। मेंस फिजिक वाले दे देंगे, अब तो बॉडी बिल्डर्स भी दे देते हैं, ओपन कैटेगरी वाले, क्लासिक वाले दे देते हैं, पर टू ट्वेल्व वाले अपडेट्स नहीं दे के राजी किसी भी तरीके से। तो ओलेह क्रिवी का हमें कुछ नहीं पता ये किस तरीके से अभी दिख रहे हैं। पिछले साल ये फिफ्थ आए थे। इनकी फिजिक थोड़ी सी ज़्यादा फुल है ओलेह क्रिवी की एज़ कंपेयर टू फेलिप मोराज, इसीलिए उनसे ऊपर है। हालांकि फेलिप सबसे ज़्यादा कंडीशन है, पर जजेस ने इनको पिछले साल फुल होने के कारण, थोड़ा बड़ा होने के कारण ही ऊपर रखा था। इस बार देखते हैं क्या सिनेरियो रहने वाला है। ओलेह क्रिवी का अभी कोई अपडेट नहीं है, सिर्फ बिल्कुल जो अंधेरे में निशाना लगाने वाली चीज़ होती है, ये वही वाली बात है। इसके बाद अगर मैं चलता हूँ यहाँ पर फिफ्थ प्लेसिंग पे, तो यहाँ पर मैं डालना चाहूँगा अहमद अशकनानी को। अहमद को फिफ्थ पे इसलिए डाल रहा हूँ मैं बिकॉज इनकी फिजिक में इतने सालों से कम्पीट कर रहे हैं, सबसे एक पॉपुलर एथलीट है, सब कुछ चीज़ें ठीक है, लेकिन इनकी फिजिक में कोई इंप्रूवमेंट नहीं है। अहमद हमेशा कहाँ लैक करते हैं ना, डिटेलिंग में, और स्पेशली अगर मैं बात करूँ डीप कट्स के अंदर, इनकी फिजिक में मास तो है लेकिन सेपरेशन नहीं है। हालांकि पिछले साल ये कंडीशन आए थे, अच्छे खासे ड्राई आए थे, लेकिन स्टिल सेपरेशन लैक कर रहे थे और वो आता ही नहीं इनकी फिजिक में। अब डिपेंड करता है ये ट्रेन किस तरीके से करते हैं या इनके प्रोटोकॉल्स क्या रहते हैं, किस तरीके से ओवरऑल बॉडी बिल्डिंग की प्रेप करते हैं, लेकिन अभी तक भी वो मसल मैच्योरिटी नहीं झलकती इनकी फिजिक के अंदर में फॉर सम रीज़न। हैनी रम्बॉट होते तो ले आते ज़रूर से। तो खैर पिछले साल तो फोर्थ आए थे, इस साल इनको फिफ्थ पे इसलिए डाल दे रहा हूँ बिकॉज मुझे ऐसी उम्मीद है कि कुछ ऐसे एथलीट्स बहुत तगड़े इंप्रूव मार गए हैं पिछले साल से अब तक, जो इनकी प्लेसिंग खा जाएंगे और इनको फिफ्थ पे पहुंचा जाएंगे। इसीलिए मैंने इनको यहाँ पर फिफ्थ पे रख दिया है। ये इनका लास्ट अपडेट था जो अब से चार दिन पुराना था, और देख लो कितने इंप्रेसिव आपको लग रहे हैं। इसके बाद अगर बात करता हूँ मैं फोर्थ नंबर की, तो फोर्थ नंबर मुझे लगता है आ, होगा कि नहीं होगा, लेकिन मैं सीरियसली चाहता हूँ यार ये नंबर मिलना चाहिए कैरिथ बाजो को। कैरिथ ने जो इस साल न्यूयॉर्क प्रो में करके दिखाया था ना, अपनी लाइफ की बेस्ट फिजिक दिखा दी इस एथलीट ने और सही में दिल जीत लिया। रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गई इस एथलीट को लेकर के। कैरिथ हालांकि हमेशा अपनी हार्डनेस के लिए जाने जाते हैं, अपने अच्छे खासे सेपरेशन के लिए जाने जाते हैं। स्ट्रक्चर अच्छा नहीं है पर जितनी मेहनत हो सकती है उसके लिए जाने जाते हैं।
पर इस साल तो उन्होंने फुलनेस अपनी बॉडी में ऐड करी, साइज़ ऐड किया, उस वजह से क्या हुआ, हार्डनेस भी अच्छे हो गई पहले से, और लेग्स इनके इतने परफेक्ट लग रहे थे ना, ऐसा लग रहा था कि यार ये एथलीट डिज़र्व करता है टॉप टू टॉप थ्री में आना तो ज़रूर से। तो कैरित बाजो ना एक्चुअली में मेरे one of the favourite athlete है टू ट्वेल्व लाइनअप के अंदर, लेकिन पीछे रह जाते हैं अपने स्ट्रक्चर के कारण। हो सकता है एक बारी को जजेस इनको ना अहमद अशकनानी से भी पीछे रख दे, बिकॉज अहमद के पास में वो सारी एक प्योर बॉडी बिल्डिंग वाली लुक है जो कैरित कहीं ना कहीं अभी भी लैक करते हैं। लेकिन यार ये एथलीट्स की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, इस लेवल की जो कंडीशनिंग, हार्डनेस, ये सेपरेशन ला रहे हैं ना, रिस्पेक्ट होनी चाहिए, और इसीलिए इनको प्लेस मिलना ही मिलना चाहिए फोर्थ नंबर का। मैं इसलिए यहाँ पर ये वाला प्लेस इनको देता हूँ। और फिलहाल कैरित ने यही बोला है कि let's get dry, only gonna get better from here. इनकी उम्मीदें अपने आप से भी बहुत ज़्यादा है, कॉन्फिडेंस इनका अच्छा है। और कैरित ही ऐसे कुछ चुनिंदा एथलीट्स में से है जो अपनी फिजिक अभी दिखा रहे हैं टू ट्वेल्व एथलीट होने के बावजूद, और ये शर्मा नहीं रहे अपने लेग्स की इन्होंने कंडीशनिंग अभी दिखाई है हाल ही में एक दिन पहले। तो इस तरीके से दिख रहे हैं। अभी फ्लैट फिजिक है, अभी और फुलनेस आएगी तो सेपरेशन बढ़ेगा और मज़ा आएगा। फोर्थ नंबर हो गया, अब आते हैं हम लोग थर्ड नंबर पे, और ये मैं ले रहा हूँ बहुत बड़ा रिस्क। इसके लिए मुझे सही में आप लोगों से काफ़ी ज़्यादा ताने सुनने को मिल सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, ऐसे रिस्क लेने पड़ते हैं लाइफ में। यहाँ पर मैं रख रहा हूँ थर्ड नंबर पे कियॉन पियर्सन को। डिपेंडिंग, सबसे पहले क्लियर कर दूँ, डिपेंड करता है कि ये शार्प आएंगे, इस बिना पे मैंने इनको थर्ड पे रखा है। अब बात करते हैं कियॉन ने क्या बोला। देखो कियॉन ने अपनी फिजिक अभी दिखाई थी एक दिन पहले, और इसके अंदर ये काइंड ऑफ लाइक फ्लैट दिख रहे हैं, बिकॉज कियॉन की चेस्ट बहुत ज़्यादा सॉलिड राउंड फाइबर्स प्रोड्यूस करती है, लेकिन इसके अंदर ये इस तरीके से नहीं दिख रहे, और मोस्ट मस्कुलर हिट ज़रूर कर रहे हैं अपने वेस्ट के अंदर में, लेकिन उस लेवल का सेपरेशन नहीं है, बिकॉज ऑब्वियसली इनको भी अपनी जो टू ट्वेल्व लिमिट है उसके अंदर आना पड़ता है। अब कियॉन की बात ही यही है, खूबसूरती है इनकी फिजिक की, कि लगते तो बहुत बड़े हैं, पर है ये टू ट्वेल्व लिमिट के अंदर अंदर ही। Two zero nine, two zero ten पे कम्पीट करते हैं और लगता है ऐसा है कि टू ट्वेंटी और टू ट्वेंटी फाइव का एथलीट है ये एल बी एस का, इतने हैवी लगते हैं ये। ये इनका सबसे बड़ा एक प्लस पॉइंट है। और कियॉन अब क्या कर रहे हैं, इस साल जो उन्होंने करके दिखाया ना, उससे इनके लिए भी रिस्पेक्ट इस तरह बढ़ गई जैसे कि कैरित बाजो के लिए बढ़ी, क्योंकि कियॉन ना इस बार टेक्सास प्रो में हमें दिखाई दिए और ये physique most full separated physique थी कियॉन पियर्सन की एवर, और बेस्ट फिजिक थी इनकी एवर। ये फिजिक ने जो कमाल कर दिया ना, कियॉन बस उससे सारी की सारी तालियां बटोर के ले गए एक तरह से, क्योंकि इसके अंदर में जो लेग्स इनके आए थे परफेक्टली राउंड, वो फुलनेस जो कियॉन के अंदर और सेपरेशन कियॉन के अंदर है, मैं मानता हूँ टू ट्वेल्व छोड़ो, अभी Olympia लाइनअप में ओवरऑल मेंस बॉडी बिल्डर्स को भी आप इंक्लूड कर लो, उस लेवल का सेपरेशन फ्रंट क्वाड्स में है ही नहीं किसी पे। यहाँ मैं साइज़ की बात नहीं कर रहा हूँ, या आप ध्यान देना, जो सेपरेशन फुलनेस आ रही है एक एक फाइबर की, उस सेपरेशन की सिर्फ यहाँ पे बात करी जा रही है। वो बहुत अनोखा है। इस तरीके का सेपरेशन हमने अच्छे खासे एथलीट्स में नहीं देखा, क्योंकि इसके लिए आपकी लेग की हर एक मसल का परफेक्ट डेवलप होना ज़रूरी है एक ही साइज़ में, और सारी मसल्स एक साइज़ में डेवलप नहीं होती है, मसल के अंदर के फाइबर्स भी छोटे बड़े होते हैं। पर कियॉन के साथ ऐसा नहीं है, उनके हर एक मसल, हर एक फाइबर बहुत परफेक्टली ग्रोन है। और इसे फ्रंट क्वाड की बात कर रहा हूँ, पीछे उनकी लेग्स पहले बहुत वीक हुआ करते थे, लेकिन इस साल उन्होंने पीछे के लेग्स में भी अपने यानी ग्लूट्स और हैमस्ट्रिंग्स में भी अच्छा खासा काम करा। उनके हैमस्ट्रिंग्स काफ़ी ज़्यादा कसे हुए, काफ़ी ज़्यादा साइज़ के साथ इस बार दिखाई दिए और ग्लूट्स में फाइबर दिखाई दे रहे थे, थिकनेस भी थी ग्लूट्स में। तो ये अपने आप को साबित कर गए बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट वाले athlete at the same time consistent because Keon consistent नहीं है कंडीशनिंग में। Olympia में ऑफ आ जाया करते थे पिछले साल, लेकिन Olympia में भी अच्छे आ गए, पीक कर गए, इस साल टेक्सास में भी पीक कर गए। तो उम्मीद लगा के चल रहा हूँ कि भाई थर्ड प्लेसिंग पे मैं इनको डाल रहा हूँ तो Olympia में इस बार भी पीक करेंगे और सिर्फ इस बेसिस पे मैं इनको यहाँ पर थर्ड नंबर दे रहा हूँ। ये एथलीट डिज़र्व करता है, अगर ये एथलीट आ गया ना शार्प तो एथलीट डिज़र्व करता है थर्ड पे आना, क्योंकि इस एथलीट में मास बहुत ज़्यादा है, फुलनेस स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा है और इम्प्रूवमेंट तो पहले से करे ही करे है। साइज़ इंक्रीमेंट इन्होंने लगभग 9 से 10 एल का पिछले एक साल में कर लिया, इसलिए खुद को कह रहे हैं कियॉन 2.0। सेकंड की अगर बात करता हूँ, यहाँ पर आ जाते हैं, मैं रखूँगा अगेन अंधेरे में तीर छोड़ करके एंजल कैल्ड्रॉन को दोबारा से सेकंड पे, because angel की कोई अपडेट नहीं है हमारे पास में, कुछ नहीं पता। लेकिन पिछले साल जिस किस्म की इन्होंने फिजिक दिखाई थी वो एक प्योर 212 फिजिक थी with complete fullness, separation, fibres in the chest, हर जगह पर सेपरेशन, फाइबर्स, कंडीशनिंग थी। स्ट्रक्चर उतना प्लीजिंग नहीं है और मे बी अगर क्योन सेपरेटेड आ गए ना भाई, कैलरॉन की फिजिक और कैलरॉन की प्लेसिंग को दबा सकते हैं और सेकंड पर खुद भी आ सकते हैं। पर अभी कियोन के लिए मैं इतना ज़्यादा हाइप्ड अप हो रहा हूँ पहले से, अब मैं अपने आप को थोड़ा रोक लेता हूँ। कियोन थर्ड पे, सेकंड पे इनको रखूँगा कैलरॉन को, और मेरे हिसाब से फिर विनर होने चाहिए यहाँ पर शॉन क्लेरिडा, जो अपना तीसरा टाइटल इस साल जीत लेंगे। अब क्लेरिडा के ऊपर इस साल उठे थे सवाल, अभी यहाँ पर मस्कुलर डेवलपमेंट रॉन हैरिस ने बोला था कि आप इतनी सारी चीज़ों में इस साल बिजी हो गए, कभी आप अपना जिम खोल ले रहे हो, कभी आप अपना शूज़ का एक नया ब्रांड लॉन्च कर रहे हो, कभी और तीसरी चीज़ कर रहे हो, तो आपने बॉडी बिल्डिंग में सीरियसली टाइम दिया है, आपको टाइम भी मिला बॉडी बिल्डिंग की प्रेप इस साल करने का? क्लेरिडा ने कहा डेफिनेटली, और मैंने अपनी स्मूदेस्ट प्रेप करी है इस साल की। ये वो अपनी स्टोरी में, अपने पोस्ट में, इंस्टाग्राम के हर जगह मेंशन कर रहे हैं। वो ये कहते हैं कि मैं इस साल आ रहा हूँ सबसे ज़्यादा हैवी वेट पे, जो है 186 एल बी एस, बट कंफ्यूज मत होना क्योंकि वेट भले ही हैवी हो लेकिन कंडीशनिंग वहीं पक्की सॉलिड ठोस रहने वाली है। शॉन का ये कहना है कि मेरी फिजिक सबसे ज़्यादा कंप्लीट होने वाली है इन सारे एथलीट्स से, और इसीलिए मैं यहाँ पर अपना थर्ड 212 टाइटल लेकर के जाऊँगा। मैं इस चीज़ में बिलीव कर रहा हूँ अभी के लिए, और इसीलिए यहाँ पर क्लेरिडा को मैं इस साल 212 चैंपियन प्रिडिक्ट करके चल रहा हूँ। यह है दोस्तों मेरा पूरा का पूरा टेक इस प्रिडिक्शन वीडियो के अंदर। हालांकि मैंने शॉन क्लेरिडा की कोई फिजिक अपडेट नहीं देखा बिकॉज उन्होंने दिखाया ही नहीं, लेकिन फिर भी उनके बात पर जो उन्होंने बोली है यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, उस पर मैं बिलीव कर रहा हूँ। और सबसे ज़्यादा हैवीएस्ट राउंडेस्ट शॉन क्लेरिडा को मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। At the same time peeled भी होंगे वो, बिकॉज वो कह रहे हैं और वो मानते हैं इस चीज़ में। हालांकि इस साल वो हमें आर्नोल्ड क्लासिक में दिखाई दिए फिफ्थ बिग रैमी के साथ खड़े हुए, उसके बाद हमें ये गेस्ट पोजिंग करते हुए भी दिखाई दिए, लेकिन अभी की कोई रिसेंट अपडेट इनका नहीं है। ये था दोस्तों मेरा टेक 212 एथलीट्स पूरी PREDICTION। आप बताओ आपका क्या टेक है, अपने PREDICTION टॉप 7 की करके नीचे कमेंट में लिख देना, मैं पढ़ूंगा। बस अभी के लिए इतना ही था, मिलते हैं 212 की डायरेक्ट प्री जजिंग वाली वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।